तो आपको graph दिया है और इक्वेशंस निकालनी है। अच्छा, हमें पता है कि कोई भी स्ट्रेट लाइन हो ना, चाहे कैसी भी हो, देखो ये स्ट्रेट लाइन्स है, राइट। तो किसी भी तरह की कोई स्ट्रेट लाइन हो, जैसे यहाँ पर हमें देख पा रहे हैं ये एक स्ट्रेट लाइन है, ठीक है कि नहीं, और उसी तरह से दूसरी स्ट्रेट लाइन ये दी हुई है। तो कोई भी स्ट्रेट लाइन हो उसकी इक्वेशन हम लिख सकते हैं किस तरह से। सपोज ये वाली जो लाइन है इसको a x plus b y plus c is equal to zero हमने ये कह दिया। अब हम देख पाते हैं यहाँ पे ए बी सी तीन कांस्टेंट हैं और एक्स और वाई वेरिएबल हैं। तो हम क्या करेंगे, कम से कम तीन पॉइंट graph पे आ, लिख लेते हैं या फिर फाइंड आउट कर लेते हैं जो हम इस इक्वेशन में पुट करेंगे, उससे ए बी और सी को एलिमिनेट कर देंगे और एक्स और वाई में एक इक्वेशन आ जाएगी, ठीक है ना। तीसरा पॉइंट देखो हम यहाँ पर ले सकते हैं। आ, मुझे नहीं पता कि आप प्रिंट हिसाब से देख पा रहे हैं या नहीं, पर ये यहाँ टेन है, ये फाइव है, ठीक है। तो इसके हिसाब से ये तो ओरिजिन है, कोऑर्डिनेट जीरो कॉमा जीरो हो गया, ठीक है। और ये एक्स टेन है, वाई फाइव है, तो कोऑर्डिनेट टेन कॉमा फाइव हो गया। इसी तरह से ये वाला coordinate negative ten comma negative five है ना, इस तरह से ये कोऑर्डिनेट्स आ गए। अब ये बारी बारी से हम इस इक्वेशन में डालेंगे, जीरो जीरो डालते हैं तो हमें क्या मिलता है, a into zero plus b into zero plus c equal to zero, ऐसा आया। तो यहाँ से क्या मिलता है आपको, a into zero is zero plus zero plus c equal to zero, तो ऑब्वियसली c की वैल्यू आ गई ज़ीरो। मुझे ए बी सी की वैल्यू निकाल के यहाँ पुट करनी थी ना। अब हम दूसरा पॉइंट ले लेते हैं, टेन कॉमा फाइव ले लेते हैं और इस इक्वेशन में डालते हैं। एक्स की जगह टेन डाला और वाई की जगह फाइव डाला, फाइव बी प्लस सी, तो सी जीरो हम निकाल चुके हैं ना ऊपर, तो लिखने की जरूरत नहीं है। तो दिस इज इक्वल टू, इसमें डालो ना सी की वैल्यू जीरो। चलो आपको दिखाई देते हैं हम कैसे आ रहा है ये। आपका सी जीरो है इज इक्वल टू ज़ीरो, ठीक है। इक्वेशन आ गया ten a plus five b equal to zero, मतलब आपका टेन ए का वैल्यू कितना आ गया, फाइव बी। हम ये भी कह सकते हैं कि निगेटिव फाइव बी है ना, हम ये भी कह सकते हैं कि हमारा ए का वैल्यू आ गया negative five b over ten, इसको लिखा जा सकता है निगेटिव बी ओवर टू।
हम a को निगेटिव बी ओवर टू लिख सकते हैं, ठीक है ना? ये यहाँ पे लिख देंगे और c को ज़ीरो लिख सकते हैं। तो देयरफॉर जो हमने इक्वेशन माना था वो क्या हो जाएगा? A x plus b y plus c is equal to zero जिसको लिया था negative b over two a का value into x plus b c तो ज़ीरो हो गया था इक्वल टू ज़ीरो तो क्या मिलता है आपको? B common minus x by two इसके साथ y है plus y equal to zero तो ये आ गया इक्वेशन क्योंकि b तो कांस्टेंट है, ये तो ज़ीरो होगा नहीं तो minus x by two plus y equal to zero और आप कह सकते हैं कि y is equal to minus x by two या two y is equal to x ये आपकी इक्वेशन आ जाएगी इस लाइन की इक्वेशन। आप ये भी बोल सकते हैं y equal to one by two x, बात तो एक ही है ना। तो मतलब ये वाली लाइन हमारी, इसकी इक्वेशन हम निकाल निकालिए, ये लाइन इसकी इक्वेशन आ गई y is equal to y is equal to one by two x। एकदम इसी तरह से हम दूसरी इक्वेशन भी निकाल लेंगे। कौन सी वाली? ये वाली लाइन। इसके लिए भी हमें पॉइंट चाहिए। देखो एक पॉइंट ये उठाओ, एक ये उठाओ, एक और ले लो कोई, चलो यहाँ मिल रहा है हमें, है ना। ये वाला पॉइंट है x is five, five comma zero, ये पॉइंट है ज़ीरो कॉमा फाइव और ये पॉइंट है माइनस फाइव कॉमा टेन, है ना। यहाँ पे ये पॉइंट टेन है, x माइनस फाइव यहाँ पे। तो ये तीन पॉइंट हमें मिल गए जो लाइन पे हैं। अब इस वाले लाइन की इक्वेशन भी हम ऐसे ही देंगे। आप ऐसे भी ले सकते हो P x plus Q R plus P A P Q R ले लेते हैं ना coefficient, P x plus Q Y, P x plus Q Y plus R is equal to zero, where P Q R are constant, है ना। तो यहाँ पे वैल्यू डालते हुए हम पी क्यू आर को एलिमिनेट कर देंगे और एक्स वाई वाई में एक इक्वेशन आ जाएगी, ठीक है ना। तो ये कैसे करेंगे, पॉइंट डालते हैं फाइव कॉमा ज़ीरो, इसको सेटिस्फाई करना चाहिए, एक्स की जगह फाइव डालो तो p into five plus q into zero plus r is equal to zero, तो आपको मिल गया five p plus r equal to zero. ये आपको एक इक्वेशन मिल गई। इसी तरह से ये वाला पॉइंट लेंगे तो दूसरी इक्वेशन मिल जाएगी, इसमें डालो ज़ीरो पी इंटू ज़ीरो, है ना, इस पॉइंट को हम ले रहे हैं, plus q into five plus r equal to zero. तो ये तो ज़ीरो हो गया, ये आया फाइव क्यू प्लस आर। हमें ये है कि ना पी क्यू आर की मैं तीन पॉइंट लेके तीन इक्वेशन निकाल के उनको एलिमिनेट कर देना है, इक्वेशन उनकी वैल्यू निकाल के यहाँ डाल देनी है। तो यहाँ से आपको मिल गया five q plus r equal to zero, ये सेकेंड इक्वेशन मिल गई। अब इन दोनों दोनों ज़ीरो के इक्वल है तो दोनों को हम इक्वेट कर सकते हैं, right. I can say five p plus r is equal to five q plus r, r और आर कैंसिल हो गया, you get five p is equal to five q और p equal to q आ गया, five and five also cancel, p is equal to q. Now take this point minus five ten, put in this equation, so you what you get minus five uh, time p, x की जगह माइनस फाइव डाल दिया ना, और y की जगह टेन डाला, plus ten q plus r equal to zero. अगर p की जगह हम q डालें तो ये इक्वेशन क्या आ जाएगा, minus of five q plus ten q plus r equal to zero, that is five q is equal to r. I think uh, 5p और ये 5q equal to negative r, right? मतलब r is equal to minus of 5q. हमने p का वैल्यू भी q के टर्म में निकाल दिया, r का वैल्यू भी q के टर्म में निकाल दिया, तो सब p q r हर एक की वैल्यू q के टर्म में यहाँ पे डाल देंगे। देयरफॉर आपका इक्वेशन क्या आ जाएगा, हम इसको यहाँ पे लिख सकते हैं, यहाँ डाल दो, p की जगह q डालना है, देयरफॉर रिक्वायर्ड इक्वेशन क्या मैं यहाँ लिख दूँ, रिक्वायर्ड इक्वेशन हमने p का वैल्यू डालना है q, ये हो जाएगा q into x plus q का वैल्यू q ही रहने दो, q into y और r का वैल्यू माइनस फाइव क्यू है, है ना, इक्वल टू ज़ीरो। तो आपकी जो इक्वेशन आ रही है, हम q कॉमन लेके इक्वेशन लिख देते हैं, x plus y minus five equal to zero. ये q राइट चला जाएगा और आपका फाइनल आंसर आ गया। फाइनल आंसर क्या आया, आपकी रिक्वायर्ड इक्वेशन क्या आई, x plus y minus five is equal to zero. तो दोनों लाइन की इक्वेशन आपने निकाल ली है using coordinate of the points lying on the line. Okay.